Hello and welcome to the studio traders. NCC को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। हमने एनसीसी को प्रीवियस वीक में एक बार ट्रेड किया था एंड रनिंग वीक में ये हमारा दूसरा ट्रेड है एनसीसी। जिस तरह का मूव एनसीसी दिखाता है, कल भी लगभग ये पाँच, साढ़े पाँच या छः परसेंट तक गिरा था। एक बेनिफिट हमें एनसीसी जैसे स्टॉक्स, एनसीसी जैसे स्टॉक्स मतलब और भी कैश सेगमेंट्स के जो स्टॉक हैं जो कि अच्छा मूव दिखाते हैं, कई सारे ऐसे होते हैं कि जो मैनिपुलेट होते हैं उनसे बचना होता है। कुछ अपने टर्म्स देख लीजिएगा, जिस तरह से आप स्टॉक से बचते हो, कौन सा स्टॉक ट्रेड नहीं करना और कौन सा करना है, इसको एक बार ज़रूर एनालाइज कर लीजिए। तो एनसीसी में मालूम है कि इसका मूव अच्छा होता है और वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक आती है। दूसरी चीज़, पॉइंट ऑफ एक्शन हमें इसका बहुत अच्छा समझ में आया है, क्योंकि ये वाले कुछ एक एरियाज हैं, इसके नीचे प्राइस ने मॉर्निंग के मूव्स देखा है। प्राइस एक स्विंग लगा करके सीधे नीचे की तरफ आया यहाँ और इस जगह पर आकर के अभी ये ट्रेड करा। सो हमारा जो पहले का कन्विक्शन था, पहले की जो रीडिंग थी, वो भी एनसीसी के अंदर शॉर्ट सेलिंग को लेकर के थी एंड आज भी हमने एनसीसी के अंदर शॉर्ट सेलिंग की बिकॉज ये जिस एरिया पर है ये एक इसका सपोर्ट एरिया है। अगर इसने ब्रेक किया, अगर इसने ब्रेक कर दिया तो मूव देखिएगा आप एनसीसी के अंदर कितना अच्छा आएगा। अभी हमने जो इसके अंदर अपनी एंट्री बनाई है, इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है two four, two thousand four, three thousand के अराउंड चल रहा है एंड इसके अंदर शायद स्टॉप लॉस अभी तक हमने नहीं लगाया। अपना ऑर्डर बुक में चलते हैं। ओके, स्टॉप लॉस नहीं लगाया है, सो जल्दी से स्टॉप लॉस का एरिया हमारा ये जो ब्लैक वाली कैंडल आप देख रहे हो ना, नाइन फिफ्टी सेवन की, ये इसका जस्ट हाई हमारा ये बफर दे करके स्विंग एरिया अगर हम मार्क कर लेंगे तो ये बहुत बड़ा हो जाएगा। स्विंग बना और इस स्विंग को प्राइस ने नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया। अब ऊपर की तरफ जाना है तो ये स्विंग उसको ब्रेक करना होगा। इस वजह से जो स्टॉप लॉस है हम इस स्विंग पॉइंट के ऊपर थोड़ा सा लगा रहे हैं, seventy nine point nine zero के नीचे अपना स्टॉप लॉस है। सेवेंटी नाइन, हाँ seventy nine point nine zero यहीं पर करते हैं। कॉपी, ऑर्डर बुक, परफेक्ट। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं इसको। Seventy nine, seventy nine, seventy nine point nine zero, six thousand six hundred. अच्छा, यहाँ पर कुछ क्वांटिटीज़ थी, इसका ऑर्डर कैंसिल कर दिया था हमने क्योंकि इस पर दोबारा प्राइस आया नहीं था, मार्केट प्राइस वगैरह। पहले हमने ऑर्डर लगाया था एनसीसी के अंदर, ये सबसे पहला हमारा ऑर्डर है, साढ़े छः हज़ार क्वान्टिटी का कुछ हमने लगाया था, बट उसको हमने कैंसिल किया, फिर प्राइस चेंज करके seventy nine point one zero पर ला करके रख दी। तो ये ओवरऑल अपनी ऑर्डर बुक है एंड पोजीशन बुक में थ्री थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है। उम्मीद यही है कि प्राइस अपना डे लो ब्रेक करके एक अच्छा मूव हमें दिखाएगा। क्यों हम बोल रहे हैं, क्योंकि डे टाइम फ्रेम पर हमने आपको दिखाया है कि प्राइस अपना बहुत इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट लेवल ब्रेक कर रहा है, लाइक ये वाला टारगेटेड पॉइंट हमारा रहेगा जो ब्लैक वाली कैंडल है इसका लो, ये एरिया देखिए बहुत कम है, प्राइस इसके नीचे भी मूव दिखा सकता है क्योंकि प्रीवियस कुछ रेंजेस जितनी बढ़ रही है हमारी सेलिंग की जो कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं ये काफ़ी बड़ी बड़ी कैंडल्स हैं। अगर उससे हम कंपेयर करते हैं आज के कैंडल में, क्योंकि मालूम है डे खत्म होते होते अगर हमारी एक्सपेक्टेशन सही है तो प्राइस के अंदर एक रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए। अब रेड कैंडल्स कितनी बड़ी बन सकती है अगर हमें ये देखना है तो अपना एक एवरेज निकाल लीजिए। जिस स्विंग से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करें तो यहाँ पर देखिए तीन चार कैंडल्स फॉर्म हुई और ये काफ़ी बड़ी बड़ी कैंडल है, साढ़े तीन परसेंट की, ये भी लगभग साढ़े तीन परसेंट की, ये वाली तो करीब छः चार परसेंट की कैंडल होगी, ये वाली दो परसेंट का मूव है। और जिस तरह से प्रीवियस कैंडल्स फॉर्म हो रहे हैं प्राइस को इस ब्लैक वाली कैंडल का लो ब्रेक करना होगा। ओके, सो यहाँ पर हम थोड़ा सा अवेयर रहेंगे। ये भी नहीं है कि बहुत बड़ा बड़ा स्ट्रेच हमने कर दिया टारगेट और बैठे हुए हैं, ऐसा नहीं। यहाँ पर प्राइस आएगा, देखेंगे, अगर हमें होल्ड करना है तो हम होल्ड करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक करके निकल लेंगे। क्लियर है? तो वापस से चलते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर। एंड मोस्ट प्रोबेबली ऐसा ही हो सकता है कि यहाँ से हमें अपना टारगेट स्ट्रेच करना पड़े, क्योंकि रहा है कि प्राइस जो है वो आपका ठीक ठाक मूव कर देगा। टारगेट के लिए सिंपली हम लोग जो जाएंगे 76 या फिर 75 तो काफ़ी दूर हो जाएगा, 76 रुपीज़ के पास का टारगेट के लिए हम वेट करेंगे। यहाँ तक अगर मार्केट आएगी तो अपना प्रॉफिट बुक करके निकलेंगे बाहर। डे टाइम फ्रेम पर इसके अपने कुछ सिग्निफिकेशंस हैं, लाइक ये देखिए कुछ सपोर्ट एरियाज बने हुए हैं एंड प्राइस अगर नीचे की तरफ आ रहा है, अगर ये नीचे की तरफ आए तो इस ब्लैक वाली कैंडल के लो पर ये रुकेगा नहीं, मे भी हो सकता है इस ब्लैक वाली कैंडल के लो को भी ये ब्रेक कर दे। सबसे पहला एरिया होगा जहां पर हमें अवेयर रहना होगा, वो होगी हमारी फर्स्ट दिसंबर की कैंडल का लो, प्रीवियस मंथ जहां से शुरू हुआ है अपना, ये वाला मंथ जहां से शुरू हुआ है अपना, इसके नीचे अगर मार्केट गिरती है तो इसका मूव 75 या 76 रुपीज़ के आसपास हो सकता है। इस वक्त के अपने प्रॉफिट्स 3000 से लीजिए, 3000 से अभी हम लोग 400 पर आ गए, 200 रुपीज़ माइनस। कोई बात नहीं, कोई बड़ा मूव होता है या फिर हम इसके अंदर कोई एक्शन लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। थैंक्स एंड वेट करते हैं। एनसीसी एज एक्सपेक्टेड काफ़ी अच्छा मूव दिखा रहा है। इस वक्त का अपना जो प्रॉफिट चल रहा है twelve twelve thousand six hundred and fifty three के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है, twelve thousand six hundred fifty three point six zero. Okay, so अभी तक हमने कोई इसमें बाइंग का ऑर्डर अपना नहीं लगाया है, seven nine nine seventy nine point nine zero का अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है एंड वेट करें प्राइस हमारे एग्जैक्ट टारगेट लेवल्स तक आ जाए तो इसके अंदर हम अपने प्रॉफिट्स बुक करें। ज़्यादा दूर तो नहीं बचा है, बस थोड़ी सी दूर है, एक रुपया और प्राइस अगर नीचे की तरफ आता तो गिर जाएगा, गिर जाएगा ये। प्राइस ने ग्यारह बजकर पचास मिनट पर जो लो लगाया था उसके बाद से फिर ये ऊपर की तरफ ही बढ़ता रहा। एक्सपेक्टेशंस थी कि सेवन सिक्स के आसपास अगर प्राइस आता है तो एक्सपेक्टेशंस थी कि सेवन सिक्स वन ज़ीरो तक प्राइस को आना चाहिए था, सेवन सिक्स तक, बट नहीं आया। प्राइस यहीं कहीं साइड में हो गया, अपना एक रेंज में चला गया। अब जब ये प्राइस इस तरह के मूव्स दिखा रहा था तब भी लग रहा था एक बार कि प्राइस इस वाले लेवल को ब्रेक करके नीचे आ सकता है, मे भी हो सकता है एक या दो ही कैंडल में हमको हमारा टारगेट मिल जाता, लेकिन कोई बड़ा मूव, बड़ा इन द सेंस कि मूव तो ये बड़ा ही था, लेकिन यहाँ पर आकर के जब ये रुक गया तो लग रहा था कि ब्रेकआउट होने के बाद में एक मूव हमें अच्छा से एक और देखने को मिल जाएगा, बट कुछ नहीं। आ, कोई बड़ा प्रॉफिट आज के दिन शो तो किया था मार्केट ने, करीब हमें सोलह हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट। एंड जो ब्लैक वाली कैंडल में आपको डे टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग दिखाई थी ये वाली, इसके नीचे अगर प्राइस जाता तो मूव हमको मिल सकते थे। तो देखिए एग्जैक्ट मार्केट ने वही मूव किया कि जैसे ही प्राइस ने हमारी इस कैंडल के लो के नीचे क्लोजिंग दी, प्राइस यहाँ से बहुत नीचे गया और सिर्फ 25 पैसे से हमारा टारगेट बच गया था। और वापस से देखिए रिजेक्शन आ गया और मार्केट वापस से इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही चली गई। स्विंग्स जितने भी बने हुए हैं, मौका में मिल रहा था कि सेवन सेवन डबल फाइव के पास में भी हम अपने टारगेट्स बुक कर सकते थे। अब हमें लग रहा है कि मार्केट का क्योंकि टाइम ख़त्म हो रहा है, सो इसलिए जहाँ पर हमें प्राइस मिल रहा है तो वहीं पर अपने टारगेट्स बुक करने पड़ेंगे। लगभग सेवन थाउजेंड का प्रॉफिट चल रहा है। चलिए कोई बात नहीं, जितना चल रहा है उतना ही लेंगे। <laughs> ऐसे भी लोग होंगे आज के दिन जो काफ़ी लॉस करके बैठे होंगे, सो उनके कंपैरिजन में तो हम ठीक ही है कि एस एल नहीं गया, एस एल अपना सेव और थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेकर के हम बाहर निकल रहे हैं। लेकिन किसी तरह की कोई हड़बड़ी नहीं है। प्राइस चल रहा है सेवेंटी एट, सेवेंटी एट के आसपास का प्राइस चल रहा है। हम चुपचाप अब यहाँ से अपना ऑर्डर बुक ऑर्डर बुक से स्टॉप लॉस कैंसिल करेंगे। ये एस्प्रेसो का अपना ब्रोकर है, आप चाहो तो इसके अंदर अकाउंट अपना ओपन करा सकते हो। काफ़ी सारी फैसिलिटी एस्प्रेसो आपको प्रोवाइड करता है। लाइक इसमें ऑर्डर्स लैग नहीं करेंगे, लॉस आप कर दोगे तो उसकी ब्रोकरेज नहीं पड़ेगी। इक्विटीज़ के लिए, डेरिवेटिव्स के लिए, किसी भी सेगमेंट को जब आप ट्रेड करोगे तो एक स्मूथनेस हमने इसके अंदर देखी है। आज तक करीब एक डेढ़ साल हो चुका है, डेढ़ साल से भी ऊपर का समय हो चुका है इसको यूज़ करते करते, आज तक हमें कभी कोई शिकायत नहीं हुई। और फिर हम इस, इसके ऊपर से, इसके अलावा फिर किसी दूसरे ब्रोकर पर हम शिफ्ट भी नहीं किए। सो सारी चीज़ें जो हम चाहते हैं, अब जैसे अपना ये ट्रेड चल रहा है कौन सा, एनसीसी का। एनसीसी का Chart देखिए ओपन कर लेंगे, बिल्कुल ट्रेडिंग व्यू का Chart है। Chart ये अपनी एंट्री है, स्टॉप लॉस ऊपर लगा हुआ है एंड प्राइस यहाँ पर है। अब टारगेट अगर हम लगाते हैं कहीं भी ऑर्डर तो वो टारगेट क्लियर नीचे हम लोगों को क्लियर हो जाएगी। सो सेवन थाउजेंड स्टॉप लॉस चलिए यहाँ से कैंसिल ही कर देते हैं, यहीं से कैंसिल कर देते हैं। Stop loss cancel, okay, stop loss line चली गई है। एंड पोजीशन बुक में आते हैं, सात हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, seventy eight seventy nine, seventy eight rupees five पैसा, कॉपी seventy eight point zero five. चलिए ओके, लीजिए सारी क्वान्टिटीज़ निकल गई। सात हज़ार तीन सौ का ओवरऑल अपना प्रॉफिट आज के सेशन का। साढ़े छः हज़ार करीब क्वान्टिटीज़ थी, वो सारी की सारी निकल गई हैं, एक भी क्वान्टिटी अपने पास बची नहीं। पोजीशन बुक सात हज़ार का प्रॉफिट, ठीक है। मेन जो टारगेट एरिया था यहाँ तक सिर्फ पच्चीस पैसे से हमारा टारगेट बचा। पूरे दिन हमने वेट किया कि प्राइस में एक मूव अगर आया तो हमको हमारा टारगेट मिल जाएगा, लेकिन टारगेट नहीं मिला। सो अभी जो हमने अपना टारगेट बुक किया ये एक रिवाइज टारगेट रहेगा, ये वाला, मतलब कि मेन टारगेट जो ओरिजिनल टारगेट था हमारा हमको नहीं मिला। I am satisfied and I hope कि वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा, समझा होगा। एंड वीडियो अगर अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and we will meet again.